तो दिल्ही यूनिवर्सिटी के अंदर 77 कॉलेजेस जिसके अंदर 70,000 से भी ज़्यादा सीट्स हैं और 300 से भी ज़्यादा कोर्सेज है जिसके अंदर आपको north campus, south campus, south campus के नीचे के colleges, off campus, off campus के नीचे के कॉलेजेस और इवनिंग कॉलेजेस, गर्ल्स कॉलेजेस, ये सारे कॉम्बिनेशन मिला के हैं। मतलब आपको डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन जिनकी कट ऑफ भी अलग अलग जाती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि normalisation के बाद आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं और क्या वो होता है। इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि इस बार कितनी एक्सपेक्टेड लो कट ऑफ जा सकती है और campus वाइज आपको मैं ये भी बताऊंगा कि कितनी कट ऑफ में आपका एडमिशन इन डिफरेंट कैंपसेस में हो जाएगा। तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखना और कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो सबसे पहले मैं normalisation का बताऊं तो यार जैसे काफ़ी बच्चों के 400 से 500 के बीच में नंबर है और काफ़ी बच्चों के 600 के अराउंड नंबर है। तो जैसे किसी शिफ्ट में अगर आपको लगता है कि आपकी शिफ्ट का जो पेपर था वो काफ़ी टफ था और दूसरे शिफ्ट का पेपर आसान था, तो अगर आप उस शिफ्ट में अगर आप पेपर देते हैं तो आप इजीली अच्छा स्कोर कर पाते। इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए एनटीए ने normalisation पॉलिसी अप्लाई करी है, जिसके अंदर आपके वो परसेंटेज निकाले जाते हैं जिसमें अगर आप इजी वाले पेपर के अंदर बैठे होते तो आप कितना स्कोर करते, वो आपके नंबर का एवरेज फॉर्मूला होता है normalisation का, वो अप्लाई करके अगर आप उस वाले में बैठते शिफ्ट के अंदर तो आप कितना एक स्कोर करते, उसके बेसिस पे आपके नंबर बढ़ाए जाते हैं। और जैसे जो ईजी में बैठा था उसके उस वाले टफ वाले में कितने स्कोर बनते हैं उसके हिसाब से उसके नंबर घटते भी हैं। तो 10% का फ़र्क देखने को मिलता है, मतलब 20 से 30 नंबर जो है बढ़ते हैं और कईयों के कम भी होते हैं। इसके अलावा यार एनटीए का कोई भरोसा नहीं है, हो सकता है आपके बहुत ज़्यादा नंबर भी बढ़ा दें, है ना, क्योंकि इस बार जो है ना अलग ही देखने को मिल रहा है। मतलब काफ़ी सारे बच्चों के 400 से 500 के बीच में नंबर है, मतलब कि बहुत ऐसे शिफ्ट थे जिनमें पेपर जो है काफ़ी टफ आया हुआ था, है ना। तो इसको ओवरकम करने के लिए आपके जरूर नंबर बढ़ेंगे, नॉर्मलाइज स्कोर, और नॉर्मलाइज स्कोर के बेस पे ही आपको क्या हुआ दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा। तो अब मैं आपको campus वाइज बता देता हूं कि कितने नंबर आपको चाहिए होंगे, आपके नॉर्मलाइज स्कोर होने चाहिए जिसमें आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा डिफरेंट campus के अंदर। इसमें मैं आपको बता देता हूं यार बीकॉम ऑनर्स, बीकॉम और बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स जैसे जो कोर्सेज है इनकी जो कट ऑफ है सबसे ज़्यादा जाती है, बीए पॉलिटिकल साइंस की भी ज़्यादा जाती है। लेकिन जैसे बीएससी जैसे कोर्सेज है तो बीएससी में लास्ट ईयर एक स्टूडेंट के 600 में से 374 नंबर थे, उसको Hansraj college BSc chemistry honours मिला है। तो बीएससी की आप देख सकते हो अगर आपके 60% है ना नंबर तो आपको north campus मिल जाएगा विद आपको ऑनर्स का कोर्सेज। तो बीएससी की कट ऑफ उतनी ज़्यादा नहीं जाती है, 60% में आपका हो जाएगा। लेकिन अगर आपके बीकॉम और बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स जैसे कोर्सेज आप एक्सपेक्ट कर रहे हो जिनमें प्लेसमेंट ज़्यादा होती है ऑब्वियसली, तो उनकी जो कट ऑफ है लाइक उनकी ज़्यादा ही जाती है, ठीक है। तो मैं आपको campus वाइज शेयर कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं north campus का बता देता हूँ। अगर आपको north campus चाहिए और आप जनरल कैटेगरी में हो तो आपके 700 प्लस होने ही चाहिए अगर आपको north campus में एडमिशन चाहिए तो। इसके अलावा south campus के कॉलेजेस का मैं बताऊँ तो 650 600 के अराउंड आपके नंबर है तो आपको south campus के कॉलेजेस मिल जाएंगे, लाइक ARSD है, शहीद भगत सिंह है, दयाल सिंह कॉलेज जैसे कॉलेजेस हैं। लाइक south campus में LSR भी आता है तो LSR की तो कट ऑफ लाइक मैंने बताया है आपको ज़्यादा जाती है क्योंकि उसमें बीकॉम और वो काफ़ी पॉपुलर, उसकी प्लेसमेंट भी सबसे ज़्यादा होती है। अब मैं बता दूँ off campus तो 450 से 500 के अराउंड आपके नंबर है तो आपको off campus में अच्छे कोर्सेज मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि आपके जो बी कॉम ऑनर्स है बी ए प्रोग्राम है बी एस सी ऑनर्स है, ये सारे ऑनर्स के जो कोर्सेज आपको off campus में मिल जाएँगे। इसमें भी जो अच्छे कॉलेजेस है, उसकी कट ऑफ़ थोड़ी सी हाई जाती है, बाकी थर्ड राउंड तक उसमें भी आपको एडमिशन मिल जाएगा। ये मैंने आपको जनरल कैटेगरी का बताया और मॉर्निंग कॉलेज के लिए बताया। तो जो ओबीसी है ओबीसी एनसीएल है और एस सी एस टी है, उनकी तो ऑब्वियसली इससे कम जाएगी और राउंड फ़र्स्ट का बताया, राउंड सेकंड राउंड थर्ड तक ये चलता है, ठीक है। और ये लास्ट ईयर के हिसाब से बताया और इस बार हो सकता है कट ऑफ़ जो है कम जाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का जो मैंने अभी पोल भी किया था और डिफरेंट मैं देख भी रहा हूँ, जो कमेंट सेक्शन में बता रहे हैं, जो मेजरली है वो 400 से 500 के बीच की रेंज के बच्चों के नंबर है। मतलब ऐसा नहीं है कि बहुतों के 600, 650, 700 के अराउंड नंबर है, तो वो वाला परसेंटेज नहीं है जो लास्ट ईयर था, है ना। तो इस बार जो कट ऑफ़ है एक्सपेक्टेडली थोड़ी लो जाएगी, बाकी नॉर्मलाइज स्कोर में कितना बनता है उसका भी फर्क पड़ेगा। बाकी मैं आपके साथ ना लास्ट ईयर की कट ऑफ़ शेयर कर देता हूँ कुछ कॉलेजेस की, जिससे आपको आइडिया भी लग जाएगा कि क्या कट ऑफ़ जाती है। लाइक ए आर एस डी जो कि south campus का कॉलेज है, एन I six ranking पे आता है, इसमें बी कॉम ऑनर्स के लिए 800 में से 620 नंबर थे एक स्टूडेंट के जिसको एडमिशन मिल गया था। अच्छा, हिंदू कॉलेज में अगर आपको बी कॉम ऑनर्स चाहिए तो 732 नंबर थे 800 में से, तो एक स्टूडेंट को एडमिशन मिल गया था। उसके अलावा बीएससी जैसे जो कोर्सेज हैं, बीएससी में देखो 600 में से 400 थे एक स्टूडेंट के, उसको हिंदू कॉलेज मिल गया था। तो मैंने बता दिया बीएससी की कट ऑफ़ थोड़ी सी सिक्सटी परसेंट में आपको एटलीस्ट north campus में ईजिली एडमिशन मिल जाएगा। बी कॉम की कट ऑफ़ हाई रहती है, जैसे बी एस आर सी सी की मैं आपके साथ शेयर करता हूँ तो एस आर सी सी में seven ninety nine, seven eighty, seven ninety five, seven eighty ऐसे नंबर थे स्टूडेंट्स के जिसमें S R C C B com honours था जिनके पास। फर्स्ट कट ऑफ और जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी इस बार ऐसा नहीं जाएगा जो एक्सपेक्टेडली किया जा रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे पेपर जिनका लेवल काफ़ी टफ आया हुआ था, है ना, और बहुत सारे बच्चों का रो स्कोर भी इस तरह नहीं आया कि seven ninety nine, seven eighty eight बहुत सारे हैं, तो एक्सपेक्टेडली जो स्कोर है वो थोड़ा कम जाएगा। बाकी नॉर्मलाइज स्कोर के बाद मैं आपको एक बार और रिवाइज करके ये चीज़ बताऊंगा। बाकी इसके अलावा अगर आपके 400 से भी कम नंबर है, 300 से 400 के बीच में नंबर है, तो भी आपको इवनिंग कॉलेजेस, off campus के कॉलेजेस, इसमें आपको अच्छा कोर्स नहीं मिलेगा, लाइक आपको प्रोग्राम के कॉम्बिनेशन से मिल जाएंगे, हिस्ट्री प्लस पॉल साइंस हो गया, जो कॉम्बिनेशन के कोर्सेज है, बीएससी में botany, zoology, home science, life science, ऐसे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा इवनिंग कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे, गर्ल्स कॉलेज जो कालिंदी कॉलेज, अदिति महाविद्यालय, स्वामी श्रद्धानंद, श्री अरबिंदो कॉलेज, ऐसे कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। किसी कॉलेज टूर करना हो तो जाके प्लेलिस्ट में जाके कॉलेजेस रिलेटेड वीडियोस में जाके आप मेरे वीडियोस चेक कर सकते हो, बहुत सारे कॉलेजेस के मैं ऑलरेडी रिव्यू कर चुका हूँ। और यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, हम टेन के का टारगेट रख रहे हैं सब्सक्राइबर्स का कि वो हमारे जल्दी पूरे हो जाएं। सो कंप्लीट करने में हमारी हेल्प कराएं और मैं आपके एडमिशन में हेल्प कराऊंगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में अपने डाउट मेरे को बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the very best.